रोहन और दीपिका की नई नई शादी हुई थी। दोनों अपने दाम्पत्य जीवन में बहुत खुश थे। रोहन एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करता था। एक शाम रोहन अपनी पत्नी के लिए सोने के झुमके खरीदकर उसके लिए ले जाता है। रात में सभी लोग साथ में डिनर कर रहे थे। तभी रोहन दीपिका को सोने के झुमके देते हुए कहता है,
दीपिका, ये देखो, आज मैंने अपनी सैलरी से तुम्हारे लिए सोने के झुमके लिए हैं। तुम्हें ये झुमका बहुत पसंद था ना? याद है जब हम लास्ट टाइम गोल्ड की शॉप पर गए थे, तब तुम्हें यही झुमका पसंद आया था, लेकिन उस वक्त मेरे पास पैसे नहीं थे।
अरे हाँ, ये तो वही झुमका है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये झुमका मुझे बहुत पसंद आया था, दिल आ गया था मेरा। लेकिन उस वक्त आपके पास पैसे नहीं थे। <laughs> लेकिन कोई बात नहीं, अब तो ये झुमका मेरा हुआ ना। बेटा, शादी में तो तुझे बहुत सारे जेवर मिले थे, फिर दोबारा पैसे बर्बाद करने की क्या जरूरत है। दो पैसे बचा कर रखोगे तो आगे आने वाले समय में तुम्हें ही काम देगा। माँ जी, अब साफ साफ बोल दो ना कि आपको अच्छा नहीं लगा कि इन्होंने मुझे सोने के झुमके जो दिए हैं। बहू, अगर ऐसी बात होती ना तो मैं साफ साफ ही बोल देती, लेकिन मैं तुम दोनों की माँ हूँ और तुम दोनों से ज्यादा अनुभव है मुझे जीवन का, इसीलिए मैं तुम दोनों को समझा रही हूँ कि वक्त बदलते देरी नहीं लगती है। अभी तो जोश जोश में तुम दोनों खूब पैसे उड़ाओ, तुम्हें बिल्कुल भी पता नहीं लगेगा, लेकिन जब जरूरत होगा और उस वक्त पैसे नहीं होंगे तब क्या करोगे?
माँ, आपकी कंजूसी तो कभी खत्म ही नहीं होगी। दिन रात मैं किसके लिए मेहनत करता हूँ? आपके लिए और दीपिका के लिए।
ऐसे ही कुछ दिन बाद रोहन और दीपिका दोनों ही रात के डिनर का प्लान करते हैं और साथ में करुणा को भी ले जाने का सोचते हैं। तभी करुणा उनसे बोलती है, अरे बेटा, बाहर जाकर दो से तीन हजार का खाना खाने से बेहतर है कि हम घर में ही कुछ बढ़िया सा बना कर खा लें। आजकल के बच्चे ना जाने कितना दिखावा करते हैं। बाहर रेस्टोरेंट में बैठकर खाना खाने से हमारी पहचान अलग हो जाती है क्या? माँ जी, अगर आपको नहीं जाना तो आप मत जाओ, लेकिन हमारा प्लान तो मत खराब करो। इतनी मुश्किलों से हमें साथ में टाइम स्पेंड करने का मौका मिलता है और आप उसमें भी नमक मिर्च लगाने बैठ जाती हैं। बेटा, मैं तुम्हें ये बोल रही हूँ कि अगर टाइम स्पेंड करना ही है तो हम घर में भी कर सकते हैं। बिना बात में पैसे उड़ाने की क्या जरूरत है। रोहन महीने का तीस हजार कमाता है और तीस हजार में गुजारा करना आसान नहीं है।
अच्छा, तो मतलब आप मेरी सैलरी का मजाक बना रही हो? कोई बात नहीं माँ, जिस दिन मेरा प्रमोशन हो गया ना, उस दिन मैं पूरे मोहल्ले को पार्टी दूंगा।
ऐसे ही समय बीतता जाता है और रोहन के ऑफिस में उसका प्रमोशन हो जाता है। वो बहुत खुश होता है और इसी खुशी में वो अपने घर में एक पार्टी ऑर्गेनाइज करने का सोचता है। तभी करुणा बोलती है, बेटा, बहुत अच्छी बात है कि तेरा प्रमोशन हो गया है, लेकिन बिना बात में ये पार्टी करना मुझे बिल्कुल भी सही नहीं लग रहा है। बल्कि सच्चे मन से भगवान को शुक्रिया अदा कर ये पार्टी का दिखावा करके क्या साबित करना चाहता है तू?
अरे माँ, हद होती है कंजूसी की। आपकी कंजूसी देखकर तो मैं परेशान हो गया। अब मुझे जो करना है आप मुझे करने दो।
बेटा, मेरी बात मान तू, जो पैसे तू पार्टी में लगाकर बर्बाद करने की सोच रहा है ना, वही पैसे तू किसी अकाउंट में जाकर जमा कर दे, आगे तेरे काम आएंगे। करुणा के लाख मना करने के बाद भी रोहन और दीपिका को समझ नहीं आता। ऐसे ही मोहन प्रमोशन की खुशी की एक अच्छी सी पार्टी करता है और खूब पैसे खर्चे करता है। ऐसे ही कुछ दिनों बाद रोहन फिर से अपनी पत्नी दीपिका के लिए आईफोन 15 प्रो खरीद कर ले आता है और उसे फोन देते हुए कहता है,
दीपिका, तुम्हें यही फोन चाहिए था ना? देखो आज मैं तुम्हारे लिए आईफोन 15 प्रो लेकर आया हूं।
अरे ये तो वो बहुत महंगा फोन है ना। सच में आप मेरे लिए बहुत सोचते हैं। जब से मेरी शादी हुई है तब से मेरी हर इच्छा धीरे धीरे पूरी हो रही है। तभी वहां दीपिका की सास आती हैं और बोलती हैं, रोहन बेटा, आखिर तुझे मेरी बात कब समझ में आएगी? कितनी बार समझाया है कि फालतू में पैसे बर्बाद करने के चक्कर में मत पड़ो, तो पैसे बचा कर चलो, आगे जाकर तुम्हारा भी परिवार बढ़ने वाला है। माँ जी, मुझे तो लगता है कि आपको ना हम दोनों का प्यार बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, तभी तो आप बार बार हम दोनों पति पत्नी के बीच में आ जाती हो। अरे मेरा पति है, इनका जो दिल करेगा ये वो दिलाएंगे मुझे, आपका क्या जाता है? बहू तू मेरी बेटी है और रोहन मेरा बेटा, तुम दोनों के भले के लिए ही बोलती हूँ मैं। सास के लाख समझाने के बावजूद भी दीपिका और रोहन दोनों को कुछ भी समझ में नहीं आता है। वो दोनों हमेशा फालतू के खर्चे में ही अपना पैसा पानी की तरह बहाते हैं। ऐसे ही एक दिन दीपिका अपने पति रोहन से पचास हजार मांगती है और बोलती है, रोहन तुम्हें पता है छह महीने से मैं पार्लर नहीं गई हूँ, जिस वजह से मेरे बाल और मेरा पूरा फेस खराब हो रहा है। मुझे पचास हजार की जरूरत है।
क्या पचास हजार? ये तो बहुत ज्यादा है यार।
अरे तो इसका क्या मतलब है कि तुम मुझे पैसे नहीं दोगे?
अरे मैंने मना कब किया, तुम चिंता मत करो, मैं आज शाम को तुम्हें पचास हजार रुपए दे दूंगा, कल तुम चली जाना।
अच्छा, तुम्हारा बहुत बहुत thank you. माँ जी को मत बताना इस बारे में, क्योंकि अगर उन्हें पता चल गया तो वो फिर से कंजूसी वाला लेक्चर हमें सुनाने लगेंगी। तभी वहां पर करुणा आती है और बोलती है, अरे दीपिका, तुझे चिंता करने की जरूरत नहीं है, अब मैं तुम दोनों को बिल्कुल भी नहीं रोकूंगी।
जो तुम्हारा दिल करता है तुम वो करो, लेकिन फिर भी ये माँ का दिल मानता नहीं है। मैं हमेशा तुम्हें बोलती हूँ कि फिजूल के खर्चे करना बंद करो। वक्त एक जैसा नहीं होता है, कब जीवन में उतार चढ़ाव आ जाए हमें मालूम नहीं होता है। इसीलिए हमें हमेशा अच्छे और बुरे दोनों सिचुएशन के लिए तैयार रहना चाहिए।
अरे माँ, तुम बिल्कुल भी टेंशन मत लो, मैं हूं ना, सब कर दूंगा। और वैसे भी अब तो मेरा प्रमोशन हो चुका है, महीने का साठ हजार कमाता हूँ, किसी भी चीज की कोई टेंशन नहीं है मेरे पास।
ऐसे ही एक दिन रोहन ऑफिस से घर आ रहा था, तभी अचानक रोहन का एक्सीडेंट हो जाता है और उसका एक पैर कट जाता है। इस हादसे से पूरा परिवार टूट चुका था। <laughs> हे भगवान, हमारे साथ ऐसा क्यों हुआ? आखिर किसकी नजर लग गई मेरे पति को? <laughs> अभी हाल ही में उनका प्रमोशन हुआ था, वो बहुत खुश थे और उनके साथ इतना बड़ा हादसा हो गया। भगवान, अब हम क्या करेंगे? किसके सहारे जिएंगे हम? <laughs> बहुत समझाती थी अपने बेटे को, लेकिन वो मेरी बात ही नहीं मानता था। लग गई ना उसे दुनिया की नजर। अब तो जिंदगी भर का दर्द है ये हमारे लिए। आखिर कैसे जिएंगे हम? <laughs> ऐसे ही कुछ महीने बाद रोहन घर आ जाता है। घर आने के बाद घर में एक रुपए भी नहीं थे। सारे पैसे रोहन के इलाज में ही जा चुके थे। अब करुणा और दीपिका दोनों उदास बैठी थी। तभी दीपिका अपनी सास से बोलती है, माँ जी, अकेले से कब तक चलता रहेगा? आज वो दिन याद आ रहा है जब आप हमें बहुत समझाती थी और हम आपकी एक बात नहीं मानते थे। सच कहा है किसी ने, जब हम अपने से बड़ों की बात नहीं मानते तो हमारा यही हश्र होता है। <laughs> बहू, आखिर कब तक अपने आप को ऐसे ही कोसती रहेगी? ये सब बोलने का कोई फायदा नहीं है। अब ये सोचना है कि आखिर हम कैसे घर चलाएंगे। माँ जी, इस महंगाई भरे शहर में रहना आसान नहीं है। मेरी बात मानो तो हम गांव चलते हैं, वहां जाकर ही कुछ सोचेंगे। हाँ बेटा, मैं भी यही सोच रही थी। ऐसे ही करुणा अपने पूरे परिवार के साथ गांव आ जाती है। गांव आके वो देखती है कि खेत में बहुत सारी हरी भरी सब्जियां हो रखी हैं। सब्जियां देखकर दीपिका के मन में ख्याल आता है, अरे ये तो बहुत अच्छा आइडिया है, क्यों ना मैं बाजार में सब्जियां बेचूं। यहाँ की हरी भरी सब्जियां देखकर तो मन खुश हो गया मेरा। एक काम करती हूँ, घर जाकर इस बारे में माँ जी से बात करती हूँ। दीपिका घर आने के बाद अपनी सास से बोलती है, माँ जी, हमारे खेत में बहुत सारी हरी हरी सब्जियां हुई हैं। मैं सोच रही हूँ कि क्यों ना हम बाजार में वही हरी सब्जियां बेचना शुरू करें। वैसे भी पैसों की बहुत ज़रूरत है हमें। वैसे बात तो तेरी सही है, घर के बुरे हालातों को देखते हुए हमें कुछ ना कुछ तो करना ही होगा।
और इसमें मैं तेरी पूरी मदद करूंगी, तू चिंता मत कर। मैं खेत से सारी सब्जियां तोड़कर साफ करके रख दूंगी और तू बाजार में ले जाकर उन्हें बेचना शुरू कर देना। हाँ माँ जी, तो ऐसा बुरा वक्त आ गया है कि मुझे सब्जियां बेचनी पड़ेंगी। सही कहा था आपने, वक्त का कुछ नहीं पता, कहाँ से कहाँ पहुँचा दे और क्या से क्या बना दे। अगर आपकी बात हमने मान ली होती तो हमारे बुरे वक्त के लिए हमने कुछ पैसे जोड़ कर रखे होते। देख, जो हो गया उसे भूल जा। बार बार एक ही बात बोलने से चीजें बदल नहीं जाती, बल्कि इंसान अपने आप को बार बार कोसता रहता है। ठीक है माँ जी, कल से हमें एक नई शुरुआत करनी है। ऐसे ही अगले दिन से दीपिका बाजार में सब्जी बेचना शुरू करती है। देखते ही देखते दीपिका बाजार में सब्जी बेच बेच कर पूरे घर को अच्छे से संभाल लेती है। तो वहीं दूसरी तरफ बेचारा रोहन खुद को बहुत लाचार और बेबस महसूस कर रहा था। ऐसे ही शाम को दीपिका बाजार से घर आकर सभी के लिए खाना बना रही थी, तो वहीं खाट पर लेटा लेटा रोहन दीपिका से बोलता है,
दीपिका, तुम्हें इस तरह से परेशान होता हुआ देखकर मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा। मेरी बात मानो तो अभी भी तुम्हारे पास वक्त है, तुम चाहो तो दूसरी शादी कर सकती हो।
अरे तुम ये कैसी बातें कर रहे हो? दूसरी शादी करना मेरे लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। अगर तुम्हारी जगह मैं होती तो क्या तुम दूसरी शादी कर लेते?
देखो, मैं तुम्हें इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी हमारी शादी को सिर्फ दो साल हुए और हमारे कोई बच्चे भी नहीं हैं। मेरी बात मानो तो तुम शादी कर लो।
आप चाहे कुछ भी हो जाए, मैं हमेशा आपके साथ रहूंगी। ऐसे ही दीपिका अब सब्जी बेच बेच कर पूरे घर को अच्छे से संभाल लेती है। बेची हुई सब्जियों के पैसे से रोहन की दवाइयाँ, साथ में घर का पूरा खर्चा दीपिका अकेले ही संभालती है। ये सब देखकर करुणा को अपनी बहू दीपिका पर बहुत गर्व महसूस होता है।
सविता और रविता दोनों सगी बहनें थीं। दोनों पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा था। उनके माता पिता रिश्तेदार के यहाँ शादी पर गए हुए थे। वहां हुए हादसे में उन दोनों की जान चली गई और जब ये बात सविता और रविता दोनों को पता चली, उनका रो रो कर बुरा हाल हो जाता है। आस पड़ोस के लोग उन दोनों बहनों को संभालने की कोशिश कर रहे थे। मेरे बच्चों, हौसला रखो, होनी को कौन टाल सकता है। तुम लोगों ने रो रो कर अपना क्या हाल कर लिया है, संभालो खुद को। अगर तुम दोनों चुप ना हुई तो तुम दोनों की तबीयत खराब हो जाएगी। लो बच्चों, मैं तुम्हारे लिए खाने के लिए कुछ लाई हूँ, पहले ये खा लो। देखो ना आंटी, खुशी खुशी घर से गए थे और अब कभी वापस नहीं लौटेंगे। कैसे यकीन कर ले, कैसे? <laughs> बेटा, भगवान के लिखे को कौन टाल सकता है। तुम दोनों बहनें अब खुद को संभालो, एक दूसरे का सहारा बनो। तभी सविता रविता की तरफ देखती है, उसका भी रो रो कर बुरा हाल था। वो अपनी बहन को गले लगा लेती है और फिर दोनों बहनें फूट फूट कर रोने लगती हैं। पड़ोसियों के बहुत समझाने पर आखिर वो दोनों थोड़ा खाना खाती हैं और फिर सबके चले जाने के बाद सो जाती हैं।
कुछ दिन तक दोनों बहनों का ख्याल पड़ोसी रख लेते हैं, लेकिन फिर सब अपने अपने कामों में व्यस्त हो जाते हैं। सविता रविता भी अब तक खुद को संभाल चुकी थी। सविता, देखो तो माँ जिस डिब्बे में पैसे रखती थी, अब कितने कम बचे हैं। बहन, इस तरह तो काम नहीं चलने वाला। हम दोनों को कोई ना कोई काम करना होगा। क्या काम करें? हम भी अपने बाबा की तरह आइसक्रीम बेचेंगे और क्या कर सकते हैं? फिर हमें ज़्यादा देर नहीं करनी चाहिए। थोड़े से ही पैसे बचे हैं। इनमें से कुछ पैसों से आइसक्रीम बनाने का सामान ले आते हैं। दोनों बहनें बाजार जाकर सामान ले आती हैं। उन्हें पता था कि उनके बाबा आइसक्रीम कैसे बनाते हैं, क्योंकि दोनों बहनें अधिकतर अपने बाबा की मदद किया करती थी। जैसे तैसे करके दोनों बहनें आइसक्रीम तैयार करती हैं और अगले दिन अपने बाबा का आइसक्रीम का ठेला लेकर आइसक्रीम बेचने के लिए निकल पड़ती है। ठंडी ठंडी मीठी मीठी रसीली रसीली आइसक्रीम, आओ बच्चों आओ बच्चों, पाँच रुपए की आइसक्रीम। रविता भी सविता के साथ बच्चों को आवाज लगा रही थी। पार्क में खेल रहे बच्चे आइसक्रीम की तरफ देखते हैं और अपने अपने घर पैसे लेने के लिए चल पड़ते हैं। लेकिन बहुत देर तक पार्क के बाहर खड़े रहने के बाद भी दोनों बहनों की थोड़ी सी ही आइसक्रीम बिकी थी। आज पता चल रहा है बाबा कितनी मेहनत करते थे। देखो तो अभी तक कितनी कम आइसक्रीम बिकी है। उधर देखो सविता, वो आइसक्रीम वाला, वहाँ कितनी भीड़ लगी हुई है। उसका ठेला देख रही हो कितना सुंदर है और उसके पास तरह तरह की आइसक्रीम है। हमारे पास तो बाबा की बनाई हुई आइसक्रीम के अलावा और कुछ भी नहीं है। हमारे पुराने तरीके की बनाई हुई आइसक्रीम को लोग पसंद नहीं कर रहे। याद है तुम्हें, एक बारी बाबा ने कहा था कि इस तरह का बड़ा आइसक्रीम का ठेला लगाने का उनका कितना मन था, पर इसमें तो बहुत सारे पैसे लगेंगे। दोनों बहनें अपने ही ठेले में से एक एक आइसक्रीम निकालकर खाने लगती हैं कि तभी वो देखती हैं कि एक गरीब भिखारी से दिखने वाले बूढ़े आदमी को एक गाड़ी टक्कर मारकर निकल जाती है। दोनों बहनें भागकर उस बूढ़े आदमी को उठाती हैं और पानी से उसके जख्मों को साफ करती हैं।
जीती रहो बच्चियों, भगवान तुम दोनों को लंबी उम्र दे, सदा खुश रखे। कितनी दयालुता है तुम दोनों में। अरे उस गाड़ी वाले ने इतनी जोर से टक्कर मारी।
बाबा, अभी तो हमारे पास ये आइसक्रीम है और ये घर से हम अपने लिए रोटी लेकर आए थे, तुम ये खा लो।
तुम दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन मुझे अभी भूख नहीं है। हाँ, तुम्हारी आइसक्रीम बड़ी अच्छी लग रही है, मैं वो खा लेता हूँ।
सविता ठेले में से आइसक्रीम निकालकर बूढ़े आदमी को खाने के लिए देती है।
अरे वाह, ये तो पारंपरिक तरीके से बनी हुई आइसक्रीम है, मजा आ गया। बहुत दिनों बाद ऐसी आइसक्रीम खाई है।
ये लो बूढ़े बाबा और खाओ, वैसे भी इन आइसक्रीम को कोई खरीद नहीं रहा है। अब सब लोग नए नए तरीके की आइसक्रीम खाना पसंद करते हैं।
बूढ़ा आदमी जल्दी जल्दी दो चार आइसक्रीम खा जाता है, फिर वो अपनी जेब में से कुछ सिक्के निकाल कर सविता की तरफ बढ़ा देता है। नहीं नहीं बाबा, आप तो बस हम दोनों बहनों को आशीर्वाद दो कि हम अपनी जिंदगी आराम से बिता सकें। भगवान ने हमारे माता पिता का साया तो हमारे सिर से छीन ही लिया है।
सुनकर बहुत अफसोस हुआ, लेकिन चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। तुम दोनों बहनों को घबराना नहीं चाहिए।
वो बूढ़ा आदमी उनके आइसक्रीम के ठेले के पास जाता है और घूम घूम कर ऊपर नीचे चारों तरफ उनके ठेले को छूते हुए कोई मंत्र बोलने लगता है। दोनों बहनें हैरानी से बूढ़े बाबा को ऐसा करते हुए देख रही थीं और जब बूढ़े बाबा मंत्र बोलकर हटते हैं तो दोनों हैरान हो जाती हैं। वहां पर आइसक्रीम का एक बड़ा सा स्टॉल था जिस पर रंग बिरंगी लाइट लगी हुई थी। हल्का म्यूजिक चल रहा था और उस ठेले के अंदर बहुत सारी तरह की आइसक्रीम थी। दोनों हैरानी से बूढ़े बाबा की तरफ देखती हैं।
ये लो, तुम्हारे पास भी अपना एक स्टॉल हो गया, और वो भी कोई ऐसा वैसा नहीं, जादुई आइसक्रीम स्टॉल।
क्या मेरी आंखें सपना देख रही हैं? ये तो बहुत ही सुंदर है। क्या सचमुच में इसमें रखी हुई सारी आइसक्रीम जादुई है?
मेरे बच्चों, ये जादुई आइसक्रीम स्टॉल है। इसके अंदर कभी आइसक्रीम खत्म नहीं होगी। जो भी ग्राहक तुमसे जो भी आइसक्रीम मांगेगा वो इसमें से निकल आएगी।
दोनों बहनें आइसक्रीम के ठेले को हाथ लगा लगा कर देख रही थी। वो पीछे मुड़कर देखती हैं तो बूढ़े बाबा वहां नहीं थे। तभी दो बच्चे वहां आकर आइसक्रीम मांगते हैं।
मुझे एक चॉकलेट आइसक्रीम चाहिए।
सविता डरते डरते हाथ डालकर अंदर से आइसक्रीम निकालती है तो उसके हाथ में चॉकलेट आइसक्रीम थी। ये लो बच्चे। रविता भी दूसरे बच्चे को उसकी पसंद की आइसक्रीम निकाल कर देती है। वो हैरान थी। वहां पर धीरे धीरे बच्चों की भीड़ लगनी शुरू हो जाती है। कुछ औरतें भी वहां पर आकर आइसक्रीम खरीदती हैं। तुम्हारा आइसक्रीम स्टॉल तो बहुत ही यूनिक लग रहा है। ये आइडिया तुम्हें कहाँ से आया? बस ऐसे ही सोचा, आजकल ऐसी चीजें ही बिकती हैं, इसलिए हम लोगों ने ऐसे स्टॉल के बारे में सोचा। रविता सविता देखती हैं कि उनकी आइसक्रीम धड़ाधड़ बिक रही है और उनके पास अब ढेर सारे पैसे भी जमा हो गए हैं। रात भी काफी हो चुकी थी। दोनों बहनें अपने स्टॉल को जैसे ही धकेलती हैं वो बड़े आराम से चल रहा था। वो घर तक पहुंच जाती है। सुबह किसी और ठेले को ले जाते हुए और शाम को किसी और ठेले के साथ आता हुआ देखकर पड़ोसी रविता और सविता से सवाल करते हैं। अरे रविता सविता, ये ठेला तो बहुत सुंदर लग रहा है। कितनी सुंदर रंग बिरंगी लाइट लगी हुई है। मैंने तो आज से पहले आइसक्रीम का ऐसा ठेला देखा ही नहीं। आंटी, इसे आइसक्रीम का ठेला नहीं, स्टॉल कहते हैं। हाँ हाँ, जो भी कहते हैं, पर ये बहुत अच्छा लग रहा है। क्या तुम्हारे पास आइसक्रीम बची है? बच्चे मांग रहे हैं, अगर हो तो दे दो। तभी पड़ोसन के बच्चे भी बाहर आ जाते हैं और अपनी पसंद की आइसक्रीम मांगने लगते हैं। रविता और सविता उन बच्चों को उनकी पसंद की आइसक्रीम निकाल कर दे देती है। बच्चे खुशी खुशी अपने घर चले जाते हैं।
रविता और सविता भी घर के अंदर आकर खाना बनाकर खाने के बाद आज के कमाए हुए पैसों को गिनने लगती हैं। कितने सारे पैसे! अब हम लोगों को किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। ये सब उस बूढ़े बाबा का चमत्कार है। ऐसा लग रहा है जैसे भगवान को हमारे ऊपर दया आ गई और किसी चमत्कार से वो वहां आ गए। हाँ सविता, तुम सही कह रही हो। देखा नहीं हम लोग इतना उदास हो गए थे, फिर अचानक से ये चमत्कार हो गया और फिर बच्चों की इतनी भीड़। जो भी आइसक्रीम वो बोल रहे थे वही यहाँ से निकल रही थी। क्यों ना हम दोनों भी एक एक आइसक्रीम खाएं। दोनों बहनें अपनी पसंद की आइसक्रीम का नाम लेती हैं और वही आइसक्रीम बाहर निकल आती है। दोनों बहनें खुशी खुशी आइसक्रीम खाकर सो जाती हैं। अगले दिन सुबह वो फिर आइसक्रीम बेचने के लिए चल पड़ती हैं। उनका बड़ा आइसक्रीम स्टॉल देखकर लोग हैरानी से उनकी तरफ देख रहे थे। फिर वो एक सिनेमा हॉल के बाहर अपने स्टॉल को खड़ा कर लेती हैं।
बड़ा ही यूनिक आइडिया है, चलता फिरता आइसक्रीम स्टॉल, और तुम लोगों ने इसे सजाया भी बहुत सुंदर है। कौन कौन सी आइसक्रीम रखती हो?
हर तरह की आइसक्रीम है हमारे पास, आपको कौन सी चाहिए? तभी वो आदमी दो तीन तरह की आइसक्रीम का नाम लेता है। उसका परिवार भी उसके साथ था। सविता और रविता आइसक्रीम स्टॉल से आइसक्रीम निकाल निकाल कर उस आदमी को दे देती हैं। वो आदमी उन्हें पैसे देकर अपने परिवार के साथ आइसक्रीम खाने लगता है। सभी आइसक्रीम की बड़ी तारीफ करते हैं। तभी इधर उधर आने जाने वाले लोग चलते फिरते इस स्टॉल को देखकर खींचे चले आते हैं और जो भी आइसक्रीम वो मांगते, सविता और रविता उन्हें वही आइसक्रीम खाने के लिए देती।
वनीला चॉकलेट आइसक्रीम देना।
अभी लो। वो आइसक्रीम निकालकर उस लड़के को दे देती है।
कितने पैसे हुए?
सौ। वो लड़का अपनी जेब में से सौ रुपए निकालकर रविता को देता है और आइसक्रीम खाने के बाद।
मैं अपने मामा के यहाँ जाता हूँ तो मैंने ये आइसक्रीम वहाँ खाई थी। मुझे नहीं पता था कि जो स्वाद मैं सोच रहा था वही इस आइसक्रीम का भी होगा। मजा आ गया, अब तो मैं रोज यहीं पर ही आइसक्रीम खाने आऊंगा।
रविता और सविता देखती हैं कि जो भी उनके स्टॉल पर आता, वो जो भी आइसक्रीम सोचता वही आइसक्रीम तैयार मिलती। देखते ही देखते वो दोनों बहनें अपने आइसक्रीम स्टॉल की वजह से फेमस हो जाती हैं और फेमस होते ही उनके पास लोगों की भीड़ भी इकट्ठा हो जाती है। अब वो दोनों बहनें जादुई आइसक्रीम स्टॉल पर आइसक्रीम बेचकर बहुत अमीर हो जाती हैं। एक दिन कुछ अनाथ गरीब बच्चों को देखकर दोनों बहनें, देख रही हो सविता, इन बच्चों के भी माँ बाप नहीं है और ज़रूरी नहीं है हमारी तरह इनकी किस्मत भी इतनी अच्छी हो कि कोई इनके लिए मददगार बनकर आ जाए। तेरे मन में क्या चल रहा है बता मुझे, क्यों ना हम इन सब बच्चों की मदद करें। फिर दोनों बहनें उन गरीब अनाथ बच्चों के लिए अच्छे अच्छे कपड़े लाती हैं, खाने का सामान देती हैं और सब बच्चों का एडमिशन पास के ही सरकारी स्कूल में करा देती हैं। इस तरह देखते ही देखते वो सब बच्चों की मदद करते हुए उन्हें अपने साथ ही रखने लगती हैं और जादुई आइसक्रीम स्टॉल की मदद से वो अब बहुत अच्छे हालात में आ जाती हैं और खुशी खुशी अपना जीवन बिताने लगती हैं।